हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं Gourav Kabra. एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। नई नई रिक्वेस्ट आने लग रही है, स्टूडेंट जानना चाह रहे हैं कि सर अब जून का एग्जामिनेशन CMA Final का बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, ऐसे में SFM पेपर को कैसे तैयार करना है, क्या रिवाइज करना है, स्टूडेंट्स ऑलरेडी इंक्वायर करने लग रहे हैं। एंड राइटली सो, अभी से इंक्वायरी धीरे धीरे शुरू होगी और एकदम एक्सट्रीम लेवल तक पहुंच जाएगी एग्जाम तक जाते जाते। तो ऐसे में एक तगड़ा रिविजन प्लान आपके सामने होना चाहिए। बट हमेशा की तरह मेरा ऑब्जेक्टिव सिर्फ इतना नहीं है कि यार मैं आपको एक रिवीजन प्लान दे दूं और वो रिवीजन प्लान के हिसाब से बस आप एकदम उसी को लेकर के चलें और उसी हिसाब से चलें। मेरा एकदम भी ऐसा प्रीचीनेस वाला फीलिंग नहीं है। मैं चाहता हूं कि मैं अपने हिसाब से इस पूरे पेपर को कैसे देखता हूं, अगर मैं एक स्टूडेंट होता तो इस पेपर को कैसे मैं तैयार करता, उसके ऊपर की मैं कुछ गाइडलाइंस यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इस वीडियो में। जाहिर सी बात है, अगर आपको हमारा काम अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर देना just in case you haven't done. और शुरुआत करते हैं अपने इस वीडियो की with the revision plan for SFM for June 2024 examinations. शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात, जून 2024 में अब सिर्फ 2022 यानी 2022 के Syllabus के ही, अ, पेपर बनेंगे, तो जाहिर सी बात है आपको नए पेपर पैटर्न का तो अंदाजा होना ही चाहिए। नया पेपर पैटर्न भी ना एक ही टर्म में बदल दिया गया। अभी नया पेपर पैटर्न लास्ट जो आया वो उसको हम मान ले अगर, और लास्ट को मानना भी चाहिए क्योंकि हमको ना पहले से एडवांस में बोल दिया गया था थ्रू, uh, दी, uh, मॉडल पेपर्स कि भाई इस तरह का पेपर पैटर्न आएगा और एग्जाम में भी वैसे ही फॉलो अप हुआ। तो उसी को ध्यान में रखते हुए अब जो पेपर पैटर्न आने वाला है फॉर अपकमिंग सेशंस या फिर अपकमिंग एग्जाम्स, उसी को चर्चा में लाएंगे और उस पेपर पैटर्न के हिसाब से समझेंगे कि SFM में क्या अब इंपॉर्टेंट रह गया है और क्या इंपॉर्टेंट नहीं रह गया है। तो इन सारी चीजों पे चर्चा होगी, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के बारे में चर्चा होगी और ये फिर फाइनली हम देखेंगे कि किस तरह हम इस पेपर में यार 50-60 लाख तैयारी तो डेफिनेटली कर लें और किसी को ज्यादा लाना है तो कैसे लाना है उसके ऊपर चर्चा करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने आपके लिए ना पेपर पैटर्न का ही डिस्कशन आपके सामने रखा है। आपका पेपर पैटर्न अब मैं फिर से समझा दूं, 2022 के Syllabus का एक पेपर इस तरह से आया है ऑलरेडी, जो कि था दिसंबर 23 का पेपर। इसके अलावा मॉडल पेपर्स को मैंने इवैल्यूएट किया और उसी से मैंने ये पेपर पैटर्न इवैल्यूएट किया है, एक तरह से आपके सामने रखा है। हालांकि देयर इज नो गारंटी कि इसी तरह का पेपर पैटर्न आगे फॉलो होगा, पर जितना मैं CMA इंस्टीट्यूट को जानता हूं फॉलो होना चाहिए। दो सेक्शंस आएंगे इसमें। सेक्शन ए मेरे हिसाब से अब सबसे स्वीट स्पॉट है, वो सेक्शन है जहां पे तगड़े नंबर मिलेंगे अगर आपने अच्छी तैयारी करी है, जम के नंबर मिलेंगे। Then we have section B. Section A जो है हमारे पास, उसमें 15 ही क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं दो दो नंबर के, तो यहाँ पे 30 मार्क्स के एमसीक्यूज हो गए, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हो गए। अब कई बच्चे यहाँ सोच रहे होंगे ओके हमें यहाँ पे कुछ ना कुछ अपने हिसाब से एक्सप्लेनेशन भी लिखना पड़ेगा। जवाब है नहीं, आपको एबीसीडी जो भी है उसी के हिसाब से बस ऑप्शन लिखना है। ज्यादा से ज्यादा ऑप्शन को उतार सकते हो, हालांकि वो भी रिक्वायरमेंट नहीं है।
इसके अलावा एक्सप्लेनेशन इज नॉट रिक्वायर्ड. आने वाले टाइम पे मुझे ये ऐसा लगता है कि हो सकता है इंस्टीट्यूट इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा दे, एक सारे दो दो नंबर के नहीं रहे, कुछ एक मार्क्स के इंट्रोड्यूस कर दिए जाएं, पता नहीं क्या होगा। लेकिन ये 30 मार्क्स के एमसीक्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे तैयार करना है उसके ऊपर एक रील बनाया था मैंने थोड़े दिन पहले, शॉर्ट बनाया था, यूट्यूब पे ही डाला हुआ है, आप देख सकते हो उसको भी, और नहीं तो भी यहाँ पे मैं समझाऊंगा आपको कि इसको कैसे आपको तैयार करना है। Then we have section B. Section B में अगर हम बात करें तो टोटल तो 7 क्वेश्चन होते हैं, उन 7 में एक थ्योरी क्वेश्चन होता है जो कि 14 नंबर का होगा। मेरे हिसाब से एक टिपिकल स्टूडेंट को इसको एग्जाम में ना छोड़ने का ही सोचना चाहिए। आपके पास ऑप्शन है, 7 में से आप 5 क्वेश्चन कर सकते हैं। ऐसे में एक थ्योरी क्वेश्चन को अगर आप छोड़ देंगे तो भी 6 क्वेश्चन जो प्रैक्टिकल रहेंगे उनमें से आप 5 अटेम्प्ट करोगे तो आपका काम हो जाएगा। सो ये 6 प्रैक्टिकल क्वेश्चन है 14-14 नंबर के, इनको कैसे अटेम्प्ट करना है, किधर क्या आएगा उसके ऊपर चर्चा करते हैं। तो next up here on our strategy और, और for our plan is chapter wise presence या फिर इंपॉर्टेंस, इसको हम स्ट्रेटेजाइज करने जा रहे हैं। और यहाँ पे आपके लिए ना चैप्टर वाइज मैंने सारा इनपुट लिख रखा है। जैसे एग्जांपल के तौर पे कैपिटल बजटिंग अगर आप देखेंगे तो कैपिटल बजटिंग 7 नंबर का है, लीजिंग भी 7 नंबर का है, रिस्की प्रपोजल 7 का है, म्यूचुअल फंड 7 नंबर का है। मेरे को ऐसा लगता है ये 7 7 7 की कैटेगरी में आने चाहिए। इसके अलावा अब इंटरेस्टिंगली सिक्योरिटी एनालिसिस 14 नंबर के लिए पूछने लगे हैं। 2016 का जो Syllabus था उसमें एक तरह से सिक्योरिटी एनालिसिस पूरी तरह से एक्सटिंक्ट हो गया था, कोई क्वेश्चन ही नहीं पूछते थे, पर अब इन्होंने पूछना शुरू कर दिया है। सो जाहिर सी बात है सिक्योरिटी एनालिसिस में दो ही चीजें करनी है आपको, एक है इक्विटी वैल्यूएशन और एक है बॉन्ड वैल्यूएशन। अब इनके ऊपर कुछ क्वेश्चंस आपको देख के जाने होंगे। CA Final में इसके बहुत क्वेश्चंस पास में पूछे गए हैं, तो हमारे पास कोई क्वेश्चंस की कभी कमी नहीं होगी। ये रिवीजन के दौरान हम और बेहतर तरीके से कवर अप कर लेंगे। सो सिक्योरिटी एनालिसिस अब सात सात नंबर के एक इक्विटी और एक बॉन्ड वैल्यूएशन के क्वेश्चन के लिए तैयार रहिए, मेरे को लगता है आने चाहिए वहां से क्वेश्चन। फिर पोर्टफोलियो देखा जाए तो 14 नंबर है, डेरिवेटिव्स 14 है, फॉरेक्स 14 है, थ्योरी भी अलग से 14 नंबर और एमसीक्यू ऑब्वियसली 30 नंबर का है। ये दोनों तो चलो वो है, थ्योरी वो है जिसे हम छोड़ना चाहेंगे एग्जाम में, और एमसीक्यू वो है जो सेक्शन ए का पार्ट है, सेक्शन बी का पार्ट नहीं है। अब यहाँ एक इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन मैं आपको बताता हूं, मुझे लगता है वहां इंस्टीट्यूट एक गलती कर रहा है। इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन ये है कि इंस्टीट्यूट ने अभी जो क्वेश्चन पेपर बनाया और जो मॉडल पेपर भी बनाए, उन सभी में फॉरेक्स का अगर कोई क्वेश्चन सेट किया ना, तो एक सिंगल क्वेश्चन में फॉरेक्स के दोनों क्वेश्चंस डाल दिए। Similarly for derivatives, for portfolio and everything. खास करके डेरिवेटिव्स और पोर्टफोलियो फॉरेक्स में तो खास करके ये मैच होता गया। यानी कि अगर कोई बच्चा ये दोनों चैप्टर्स जो कि ऑब्वियसली डेंजरस चैप्टर्स हैं, डेरिवेटिव्स और फॉरेक्स दोनों ही डेंजरस चैप्टर्स हैं, अगर इन दोनों को कोई छोड़ करके जाए एग्जाम में और सिर्फ थ्योरी के बूते जाए कि भाई मेरा पेपर छूटे भी नहीं और मैं इन दोनों चैप्टर्स को बिना अटेम्प्ट किए भी करूं, तो एक तगड़ी रिस्क बन सकती है यहाँ पे।
यहाँ पे मतलब तगड़ी रिस्क है तो रिवॉर्ड भी मिल सकता है, क्या मालूम इंस्टीट्यूट इसी पेपर पैटर्न के साथ चले। मुझे थोड़ा सा डर है, मुझे थोड़ा सा फियरफुल हूं मैं कि आने वाले टाइम पे हो सकता है कि इंस्टीट्यूट ये बात समझ आए कि नहीं भाई एक क्वेश्चन में दोनों डेरिवेटिव्स मत पूछो, एक क्वेश्चन में दोनों फॉरेक्स मत पूछो, एक डेरिवेटिव्स एक फॉरेक्स, एक डेरिवेटिव्स एक फॉरेक्स, या फिर कुछ करके बंडल अप करके पूछो। वैसा करने से क्या होगा ना, एक सिंगल चैप्टर को पूरी तरह से कोई भी स्टूडेंट स्ट्राइक ऑफ घर से नहीं करके जा पाएगा। तो ये मेरे ख्याल से ये एक पेपर पैटर्न में चेंज आ सकता है, बट अभी फिलहाल ऐसा कोई चेंज नहीं है। अभी जो पेपर पैटर्न है उसके हिसाब से डेरिवेटिव्स आ रहा है तो एक ही क्वेश्चन में दोनों पार्ट आ रहे हैं डेरिवेटिव्स के, और फॉरेक्स भी आ रहा है तो एक ही क्वेश्चन में दोनों पार्ट आ रहे हैं फॉरेक्स के। इंटरेस्टिंग है और ये पूरा ही छूट सकता है। मतलब अब ऐसा है कि अगर आप डेरिवेटिव्स अटेम्प्ट करोगे तो be ready to attempt both questions, forex करोगे तो be ready to attempt both questions, एक क्वेश्चन वगैरह वाला कोई काम नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अब आते हैं अपने रिवीजन प्लान पे। तो देखो रिवीजन प्लान मेरा हमेशा से मानना है कि रिवीजन प्लान वैसा बनाइए, नंबर वन जो चैप्टर इजी भी हो और नंबर टू जो चैप्टर बहुत रिवॉर्डिंग भी हो। मतलब बहुत जल्दी अगर हमसे पेपर पेपर जो है पास टर्म की पेपर है वो बनने लग जाए ना तो हमारा कॉन्फिडेंस बहुत तेजी से ऊपर जाता है। एंड इस चीज को साबित करने के लिए यार मैंने एक रिवीजन ऑलरेडी लिया था लास्ट बैच में, I think YouTube पे हमने नहीं डाला था, वो था पोर्टफोलियो एंड सिक्योरिटी एनालिसिस का। इसमें एक तगड़ा रिवीजन सेशन लिया था और उसी रिवीजन सेशन में सारे सवाल करा दिए थे पोर्टफोलियो और सिक्योरिटी एनालिसिस के, जो कि एग्जाम के लिए बहुत रेलिवेंट थे, और उसी से लगभग लगभग 30-40 नंबर का पहले फर्स्ट भी रहा था पेपर। आज के डेट पे भी मुझे लगता है कि 28 मार्क्स का पोर्टफोलियो और सिक्योरिटी एनालिसिस जो है वो यहाँ से फंसना चाहिए। एंड जाहिर सी बात है, इसलिए ये मेरा रिकमेंडेशन नंबर वन है कि कोई भी बच्चा रिवीजन शुरू करे उसके टाइम पे पोर्टफोलियो और सिक्योरिटी एनालिसिस सबसे पहले उसको रिवाइज करना चाहिए। अब देखा जाए तो हम लोग की जो क्लास है, जो हम लोग SFM की क्लास कराते हैं, उसमें भी हमारा फर्स्ट चैप्टर जो हमने रिकॉर्ड कर रखा है वो पोर्टफोलियो ही है, क्योंकि एक बहुत ही मस्त टॉपिक है और इस टॉपिक में थोड़ा स्टैटिस्टिक्स इन्वॉल्व होकर के एक इंट्रोडक्शन हो जाती है SFM की, इसलिए हमने भी इसी से स्टार्ट किया है। रिवीजन के लिए भी मेरा गाइडेंस यही है कि इसी को आपको रिवाइज करना चाहिए। So portfolio management and security analysis to be revise first. उसके बाद में म्यूचुअल फंड एक छोटा सा टॉपिक है, सात नंबर के लिए ये भी पूछा जा सकता है, तो इसको कर लेना चाहिए। लीजिंग, कैपिटल बजटिंग, इनको भी करना चाहिए साथ साथ। अब ये आगे पीछे भी कर सकते हो आप, कैपिटल बजटिंग पहले, लीजिंग बाद में, क्योंकि सब में अल्टीमेटली कैपिटल बजटिंग के प्रिंसिपल्स फॉलो होने वाले हैं, तो ऐसे में ये साथ में ही आपको करने पड़ेंगे। रिस्की प्रपोजल्स मेरे हिसाब से एक बहुत इंटरेस्टिंग और सिंपल सा टॉपिक है, ये एग्जाम में डेफिनेटली आपको अटेम्प्ट भी करना चाहिए और रिवीजन में ज्यादा जोर नहीं लगेगा। मैं फिर बता दूं, ज्यादा जोर लगेगा तो कैपिटल बजटिंग में लगेगा, लीजिंग में लगेगा, पर risky proposals will be rather very easy. And उसके बाद हमें डेरिवेटिव्स और फॉरेक्स के रिवीजन में जाना चाहिए, उसके बाद हमें थ्योरी करना चाहिए और उसके बाद एमसीक्यू की तैयारी करनी चाहिए।
एमसीक्यू पे चर्चा कर ही लेते हैं। एमसीक्यू को सबसे लास्ट में करने का रीजन ये है कि एमसीक्यू में ये लोग बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूछते हैं। ऐसे में अगर आपका पूरा का पूरा Syllabus का प्रैक्टिकल कवरेज नहीं किया हुआ है, फायदा नहीं होगा एमसीक्यू सॉल्व करके। आपने अगर कोई भी एरिया, जैसे एग्जांपल मैं दे रहा हूं, हेज रेशियो आपसे पूछ लिया दो नंबर के लिए, तो हेज रेशियो तो डेरिवेटिव्स के अंदर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है। हम जब वैल्यूएशन करते हैं कॉल्स की, पुट्स की, यानी ऑप्शंस की, तो उस समय हेज रेशियो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो बीच में आता है। अगर आपने डेरिवेटिव्स पढ़ा ही नहीं तो आप हेज रेशियो का ये एमसीक्यू सॉल्व नहीं कर पाओगे। इसलिए पूरा Syllabus करने के बाद में एमसीक्यूज में आना इज अ बेटर चॉइस। दूसरा, एमसीक्यू में कुछ तीन चार क्वेश्चन मुझे लगता है थ्योरेटिकल भी आएंगे, एंड ऐसे में थ्योरी भी पहले देख लेना बेटर रहेगा। सो, एकदम नटशेल में कहूं तो एमसीक्यू की तैयारी ना एकदम लास्ट में करिए, पहले एमसीक्यू को उठा करके कोई मतलब नहीं है। हालांकि एमसीक्यू इंपॉर्टेंट कितना है वो आपको मैं बताता हूं। तो कवरेज क्या है भाई, कवरेज के ऊपर में भी बात कर लेते हैं कि क्या-क्या कवर करना है सर। और अधिकतर स्टूडेंट जो है ना वो इतना डरपोक है, इतना डरता है कि यार हमें ये करना होगा वो करना होगा तब जाके एग्जाम होगा। मैं पहले ही क्लियर कर देता हूं कि SFM के एग्जाम को देना और इसमें अच्छे नंबर लाना, इसमें नॉलेज से ज्यादा कॉन्फिडेंस का खेल है। मैंने भी ये किया हुआ है, मैंने बहुत स्टूडेंट्स को पास करा है, मुझे पता है कि यार SFM में मैक्सिमम बच्चे अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं, डरते हैं और इसी वजह से उनके पेपर ना बहुत ज्यादा अच्छे नहीं जाते। अगर आपने अपना कॉन्फिडेंस संभाल लिया, अगर आप ये सोच के जा पा रहे हैं कि हाँ मेरी कवरेज जो है वो बेहतरीन है, तो फिर आप अल्टीमेटली एग्जाम भी अच्छा ही देख करके आओगे। अब ऐसे में कहां से क्या-क्या पढ़ करके जाना है ये समझ लीजिए। सबसे पहला जाहिर सी बात है, जिधर से भी आपने क्लास ली, नॉट नेसेसरली मी, कोई भी टीचर जिनसे भी आपने क्लास ली या फिर सेल्फ स्टडी किया, तो आपने खुद की एक कॉपी, खुद का कुछ मटेरियल तैयार किया होगा, वहां से सबसे पहले आपको रिविजन करना है। सो पॉसिबली अगर आपने क्लास ली है तो क्लास आपको वापस वीडियोस देखने की जरूरत नहीं है। आप यहां तो बच्चे यार एकदम पागल बन जाते हैं, कितना स्पून फीड कराओगे खुद को। आपने क्लासेस देख ली, कॉपी में आपके सवाल हैं, सब कुछ है, बस खत्म। अब आपको सिर्फ कॉपी से रिवाइज करना है, मैथ्स से रिवाइज करना है, दैट्स इट, उससे ज्यादा कुछ नहीं करना है। पहला काम यही होना चाहिए। नंबर टू, आपको स्कैनर खरीद लेनी चाहिए। मेरे ख्याल से CMA Final level के लिए और in fact also for CMA intermediate level Suchitra Prakashan की scanner can be worked with. तो सुचित्रा प्रकाशन की स्कैनर हर बच्चे के पास में होनी चाहिए। सर मेरे पास पिछले टर्म का है, नया लूं क्या? नहीं, नया ले, नहीं लेना है। आपको कोई भी अपडेटेड स्कैनर लेने की दरकार नहीं है। जो भी आपके पास स्कैनर है, अगर वो उसमें कुछ क्वेश्चंस मिसिंग है तो उन क्वेश्चंस का अलग से पेपर पे प्रिंट आउट ले लो, पेपर जो आए हैं उनके प्रिंट आउट ले लो, आपका काम हो जाएगा। लेकिन स्कैनर सॉल्व करके जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये आपको एक इंडिकेशन देता है कि आप एग्जाम रेडी हो कि नहीं हो। सो स्कैनर्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट जरूर से करने चाहिए। ये CMA Final के स्कैनर्स की बात कर रहा हूं। फिर इंस्टीट्यूट की स्टडी मैट की जा सकती है।
इंस्टीट्यूट की स्टडी मैट की बात करें तो इंस्टीट्यूट की स्टडी मैट में भी ना पास्ट टर्म के ही क्वेश्चंस घुमा फिरा करके पूछे गए हैं। तो अगर आपने स्कैनर किया होगा there is a great chance कि इंस्टीट्यूट का स्टडी मैट हो चुका होगा साथ साथ में, फिर भी एक बार ओवरव्यू करने में कोई बुराई नहीं है। एंड फाइनली कुछ बच्चों को ऐसा लगता है कि सर CA Final भी करना चाहिए, तो लो जी CA Final का जो SFM या आज के डेट पे एएफएम बोलते हैं इस पेपर को, इसके भी आप स्कैनर परचेज कर सकते हैं, इसके भी पास्ट टर्म पेपर्स आप कर सकते हैं। हाँ, ये बात मेरे से छुपी नहीं है और मेरे ख्याल से आपको भी मैं बता दूंगा तो आपका भला ही होगा कि कोई भी नया क्वेश्चन CMA Final में जब आता है उससे पहले वो CA Final एग्जाम में आया हुआ रहता है। Now this is a very great observation कि हाँ CMA Final में कोई भी नया क्वेश्चन नया नहीं रहता, वो पहले CA Final में पूछा हुआ रहता है। दो तीन साल पहले कभी ना कभी CA Final में पूछा हुआ सवाल आपको बाद में अपने पेपर में देखने को मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल दिसंबर 2023 में ही आई थिंक म्यूचुअल फंड जितना मुझे याद आ रहा है जो क्वेश्चन था वो 2019 में ही पूछ लिया गया था CA Final में। सो, हाँ, इस तरह के क्वेश्चंस जो होते हैं वो यहाँ पे रेप्लिकेट जरूर करते हैं, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हम यार CA Final लेवल की तैयारी करें। CA Final में कई एडवांस लेवल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो CMA Final में कभी नहीं पूछे जाएंगे, तो जरूर वो एक ट्रांजिशन ना भी हो, लेकिन फिर भी अगर आपको ऐसा कि नहीं हमारे पास बहुत समय है, हमें बहुत अच्छे से SFM पढ़ना है, तो हाँ जी CA Final के भी स्कैनर आप कर सकते हो, कोई मना ही नहीं है। सर कॉन्फिडेंस कैसे बिल्ड करें? कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा इस बात को एक्सेप्ट करने से कि SFM एक टेक्निकल पेपर है। मैंने थोड़े टाइम पहले ना SFM और CFR को लेकर के बताया भी था, एक वीडियो भी बनाया था डेंजर अहेड ऐसे कुछ करके मैंने वीडियो बनाया था, आपने नहीं देखा तो चैनल पे जाके देख लेना, और आपको पता ही नहीं है इन सब के बारे में तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा आपने, कर लेना, क्योंकि उस वीडियो में मैंने क्लियरली बताया था कि जो रैंक होल्डर्स भी हैं उनका भी कोई SFM और CFR में बहुत तगड़ा नंबर नहीं आ रहा है, सत्तर के ऊपर तो मतलब ना के बराबर चांस हो जाते हैं SFM और CFR में लाने में। ऐसे में आप क्यों खुद को ओवरबर्डन करते हो विद एक्सपेक्टेशन? मेरे साथ साथ प्लीज बोलो। हाँ, SFM में 60 लाना इजी है, ठीक है, SFM में 70 लाना हार्ड है, SFM में 80 लाना बहुत ज्यादा हार्ड है, करेक्ट, एंड 90 लाना इम्पॉसिबल है। और आप कहेंगे ऐसा कैसा टीचर है, इम्पॉसिबल बोल दिया ये वो। अरे सुनो, मैं इम्पॉसिबल जब बोल रहा हूं ना तो मैं मास्टर्स की बात कर रहा हूं। हाँ, आप में से एक दो बच्चे होंगे जो 90 क्या 95 लाएंगे, मेरे को WhatsApp पे भेजेंगे ये लो 95 लेके आए हैं, पर ऐसे कितने होंगे रे भाऊ? एक दो, करेक्ट। मैक्सिमम बच्चे 90 का सिर्फ ख्वाब देख रहे हैं, जबकि 90 उनका आएगा ही नहीं। मैं डिस्करेज नहीं कर रहा, मैं रियलिटी बता रहा हूं। तो ऐसे क्यों खुद को ओवरबर्डन करते हो? आप अपनी ताकत समझो, आप अपनी कैपेसिटी समझो, आपने कितनी मेहनत करी है उसको भी तो एक्नॉलेज करो। आप इनपुट और आउटपुट में सिर्फ आउटपुट के बारे में सोचो, इनपुट का क्या, आपने मेहनत जितनी करी उसके बाद नब्बे, नाइन्टी फाइव, सौ का सोचो ना यार। तो प्लीज इस तरह के ना वियर्ड टारगेट्स मत बनाइए। मेरे हिसाब से SFM में एक रियलिस्टिक टारगेट होना चाहिए पचास सोच के जाने का। आप एग्जाम में बैठे, आपका टारगेट होना चाहिए मुझे पहले डेढ़ घंटे में पचास नंबर लेके आने हैं, मेरे पचास आ जाएंगे ना तो मैं धीरे धीरे अपने टारगेट को एग्जाम में बैठे बैठे रिवाइज करूंगा।
पचास आ गए तो बोलूँगा चल अब साठ, साठ आ गया तो चल सत्तर, सत्तर आया तो अस्सी, फिर नब्बे, फिर सौ भी जाएँगे। लेकिन वो टारगेट्स ना धीरे धीरे भरने चाहिए, ना कि घर से सोच के जाए अस्सी नहीं आया तब तो कोई फायदा ही नहीं है SFM देने का। ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको पेपर देखना है, पेपर पहचानना है और उसी के हिसाब से पेपर को अटेम्प्ट करना है। तो मेरे हिसाब से ओवरबर्डन खुद को कृपया करके मत कीजिए, एक्सपेक्टेशन बहुत ऊपर मत बनाइए, पहले पचास को एम कीजिए और उसके बाद में प्रोसीड कीजिए, अपने गोल को एक्सपैंड करते जाइए जैसे जैसे आप अपने एग्जाम में आगे बढ़ रहे हो। सब पास कैसे करना है अब इसका एक फाइनल प्लान बताओ, क्योंकि SFM में ना बच्चे बड़े फेल होते हैं। ऐसे में सर SFM को पास कैसे करें, साठ के आसपास का स्कोर कैसे लेके आए बता दो। तो देखो मेरे हिसाब से आपको एमसीक्यूज में करनी चाहिए जी तोड़ मेहनत, क्योंकि मुझे लगता है कि पंद्रह में से ग्यारह क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करके, मतलब अच्छे से अटेम्प्ट करके राइट कर दोगे ना तो बाईस नंबर मिलेंगे आपको। समझ रहे हो? मतलब मैं बहुत ज्यादा नहीं मांग रहा हूं आपसे, सेवेंटी परसेंट के आसपास की एक्यूरेसी मांग रहा हूं। कर सकते हो इतना काम मेरे लिए, खुद के लिए? तो तीस में से बाईस नंबर अगर आप एमसीक्यू में उठा लेते हो, you are half done, आपका आधा काम हो गया। इसके अलावा पोर्टफोलियो और सिक्योरिटी एनालिसिस, मैंने कहा ये इजी चैप्टर है। हाँ, यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत है प्रैक्टिस करने को, आप स्कैनर करने बैठोगे थक जाओगे, चूर हो जाओगे, बोले यार खत्म ही नहीं हो रहा, बहुत ज्यादा क्वेश्चन है। लेकिन फिर भी यहाँ पे आने वाले हैं टोटल मिला के चार क्वेश्चन एग्जाम में, अगर पेपर पैटर्न ठीक से फॉलो हुआ तो चार में से मैं बोलता हूँ दो अटेम्प्ट करके पूरा राइट बना दोगे। Will you be able to score fourteen out of twenty eight? पचास का एग्रीगेट मांग रहा हूं या एवरेज मांग रहा हूं, नहीं अचीव कर पाओगे। मेरे ख्याल से यहाँ चार में से दो आप अगर करेक्ट करते हो तो और आप थोड़े बेहतर करते हो। म्यूचुअल फंड मेरे को लगता है कि यार इसको अच्छे से तैयार करो, साथ में साथ लाने का टारगेट रखो। आप कहीं बोलेंगे हमें म्यूचुअल फंड एकदम पसंद नहीं है, पसंद नहीं है कोई बात नहीं, आप इसको सब्स्टिट्यूट करो विद सम अदर टॉपिक, लेकिन फिर भी मेरे को ऐसा लगता है कि इसको तो आपको तैयार करना चाहिए। म्यूचुअल फंड एक अच्छा टॉपिक है, नंबर भी आते हैं इजीली। फिर कैपिटल बजटिंग, रिस्की प्रपोजल और लीजिंग, तीनों से एक एक क्वेश्चन आएगा। इसमें भी आप ना इक्कीस मतलब तीन क्वेश्चंस आएंगे तो इक्कीस मार्क्स हो जाएंगे। इक्कीस में से एक क्वेश्चन भी राइट बना लिया आपने पूरा पूरा तो सात नंबर मिल जाएंगे। सर हम सात क्यों, दस बारह भी तो ला सकते हैं, लाओ, एकदम मना नहीं है, मैं मिनिमम बोल रहा हूं कि सात तो आपको लाना ही चाहिए आउट ऑफ ट्वेंटी वन। एंड बाद बाकी डेरिवेटिव्स या फॉरेक्स में से कोई एक ही बचेगा लास्ट में अटेम्प्ट करने को, और बाद बाकी आप पूरा पेपर अटेम्प्ट कर चुके होंगे, थ्योरी अटेम्प्ट नहीं करोगे तो, तो वहां पे आपको दो में से कोई एक क्वेश्चन आपसे बन गया, अच्छे से पूरा बन गया, पूरा एकदम सटीक बन गया, तो फिर वहां पे आपको और सात नंबर मिल सकते हैं। सबको नेट नेट करें, अगर टोटल करें तो यार सत्तावन का काउंट आ जाता है। इतना सा सोचने में, मतलब इतना घटिया लेवल सोचने में भी कि मेरे नंबर कट जाएंगे, मेरे से नहीं बनेगा, सब कुछ सोचने के बावजूद सत्तावन का नंबर आ रहा है। अब ये सत्तावन को सतहत्तर, सत्तासी ले जाना आपका काम रहेगा, लेकिन ये एक बेसिक टेनेंट होना चाहिए, ये एक बेसिक मैं कह सकता हूं तैयारी होनी चाहिए। इसके बियॉन्ड आप जितनी मेहनत करना चाहो कर सकते हो। तो ये था मेरे हिसाब से SFM को लेकर के एक रिवीजन प्लान, बहुत डिटेल्ड, बहुत मन से बात करी है और एक रियलिस्टिक प्लान आपके सामने रखा है जो प्लान मेरे हिसाब से वर्क करेगा। बात बाकी आपके क्या थॉट्स हैं आप कमेंट में डाल देना, और अगर आपको और कुछ भी वार्ता करनी है, कोई भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज let me know, मैं जरूर से उस पर वीडियो बनाऊंगा। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, in the next one. तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourself, please and please पढ़ाई करते रहिए। बाय।